मेरे नाम इनुराग पांडे चल रहा है पिक्शर पांडे और आज मेरे साथ में मौजूद हैं गौतम गुलाटी जिनके फिल्म आ रही है अजहर गौतम आपका बहुत-बहुत स्वागत है यार अजहर जो की क्रिकेट अजुरुदीन की बायोपिक है अजहर जो भी कहना चाहें तो फिल्म के पार्ट क्या होंगे मतलब कैसा होगा इस फिल्म के अंदर एक नहीं क्या क्या मिलने वाला है इस फिल्म अजहर अजहर जो उससे रिलेटेड चीजे डाल रहे हैं क्या इस फिल्म हैं थिल्म मैज़ फिक्षिंग के जो कॉटरुसिए होती हो दिखाएंगे या जो बाशन वेशन सकत्राइए तुरु जिस वहात in 10-15 साल के बीश में जो हुआ था जो फटको पिर है भीक देही था जो उनका experience नजर आएगा कि क्या हुआ था है कि ये स्विल में काम किया गौतम ग्राटी अपने आप में टीवी में बड़ बड़ा नाम है तो कैसा अनुवाव रहा ओर ओर आल काम करने का अब, अब, acting wise I would say like I've got a very good experience मैंने साथ साल छुपके काम किया है इसी दी काम किया है ताकि मैं एक दिन सामने हूँ तो एक proper आप को लगे कि हाँ यार, even if he'll do a small bit, he will look like an actor, you know, so I've worked on that, that's how I work क्या बात है? गौतम गुलाटी सौर रुपी बात होंगी सिर्फ और सिर्फ प्क्षर पांडे के साथ मैं हो अनुराग पांडे अगर आप भी कुछ कहना चाहते हैं तो जरुर मेरे Facebook पेज में जाएए अनुराग पांडे पेज में A-N-U-R-A-G, P-N-D-E-Y सब्सक्राइब पर टीवी शोज और बाला जी टेले फिम्स फोर लाइक फोर यह अर्लियर मुझे उस चीज़ का ऐसा कोई अभी एक्सपीरिस इतना है कि उस सीज़ में मुझे कोई डर नहीं है कि मुझे टाइप कास होने का कि मुझे आप ऐसी रोल मिलेंगे या कुछ अच्छे बैनर में एक मैं किस लेवल के काम कर सकता हूँ पांडेज मोस्ट वांटेड गाता में इमानरी से बोल टीवी और फिल्म में क्या डिफरेंस कितना अंतर है वडियू थिंग यार मैं टीवी अपने हसाब से आम करता हूँ मैं अपने हाप एक राप एक राप नाता था और वेए यार दो तो उड़ पर मना कर देखता हूँ कि या थुदा फेक लगेगा अन्रेल लगेगा रिखाँ तो अवी पर्संदा था तो बोलते हाँ दिखाँ I just got into the character and I started behaving like the character and the moment I started getting the cues from the other actor I behaved like the character so that is how I actually worked so it's quite easy for me क्या बात यार गौतम तुम्हें बहुत बुच्छी बात बोली कि फिल्म और टीविम क्या डिफरेंस है डिफरेंस तो है यार मानो या ना मानो चल रहा है फिक्षर पांडे में हूँ आपके साथ अनुराख पांडे और आज मेरे साथ में माजूद हैं फिल्म अजहर के गौतम गौलाटी जिन सम्लगातार बाते कर रहे हैं लेकिन भाई मेरा टीवी में भी बहुत चाया रहा आपके पसंद के जबर्दस गाने तो रोजाना लेकर आता हूँ लेकिन साथ ही साथ में आज लेकर आया हूँ में अजहर फिल्म के गौतम गौलाटी को जिनके बारे में बहुत सारी चर्चाएं चल रही है अब आतम इमान अरे से बताओ क्या टीवी को बाई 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 बोल दोगे अब नहीं आओगे वापस मतलब जो भी हो दिल में प्लीज बताना तो पड़ेगा ऐर ऐसा नहीं हो सकता है क्योंकि बहुत सारी लड़कियां देखो यह दिविया है शाइन है यह कहते है कि क्या गौतम छोड़ेगा टीवी टीवी इंडस्ट्री को भाई-बाई तो नहीं बोलूगा बट यह कि मैं अगर मुझे टीवी में कुछ बहुत इंट्रेसिंग लगा तो ही मैं वो करूगा पर हाँ टीवी में आक्टिंग में करूगा टीवी शोज ने आक्टिंग ने करूगा पर टीवी के कुछ अधर शोज जैसे बहुत शोज आते हैं रियालिटी शोज में इवेंट्स करते हैं रेगुलर्ली तो उसके अंदर मैं यूट तो सीज़ें आ रही है लेकिन यार बि किसी को भी इतना फायदा नहीं हुआ है और आज तक वो चीज चलती है लोग मुझे बहुत प्यार करते हैं I can see their reaction and everybody knows me so it's a big thing and so people are still connected to me and I'm really happy कि मुझे तच्छोड इतने अच्छे फैंस मिले हैं जो जो जनो मुझे इतना प्यार दिया आज तक प्यार दे रहे हैं और मेरे लाइफ को एक टर्निंग पॉइंट हो जाया बहुत बार शुक्रिया हमारे साथ में रहे मैं हूँ आपके साथ हनुराग पांडे अब जाने की बारी आ गई है तो दीजी अनुमती इजासत नमस्कार जाते जाते यही बोलूँगा कि अगर मेरा ख्याल आए अपना ख्याल जरू रहना